तो आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ इंडियन पार्टी मेकप लोग हूँ विकास आज मेरे फ्रेंड की शादी है और मैं वहाँ जाने वाली हूँ तो मैंने सुचा कि मैं ये मेकप लोग आपके साथ शेर करूँ So let's get started तो सबसे पहले मैं यहाँ न्यूट्रेजीना का आउल फ्री मौश्राइजर यूज करे हूँ क्योंकि मेरा बेज का टेक्श्चर अच्छा है ये आउल फ्री मौश्राइजर है और ये आउयली स्किम के लिए सबसे अच्छा काम करता है And next मैं यूज करूँगी कलबा प्राइमर ये प्राइमर जेल वेज है उसे मैं बहुती स्मूध से अपने फेस पे अपलाई करूँगी ताकि मेरा मेकप केकी ना लगे और next मैं यूज करूँगी मेबिलिल लिप बाम मेरी लिप्स को मौस्टराइज करने के लिए तो next I am starting eye makeup इसलिए मैं यूज करूँगी आई प्राइमर आई प्राइमर की जगे हम कंसीलर भी यूज कर सकते हैं आई प्राइमर यूज करना बहुत ही ज़रूरी है ताकि हमारा आई मेकप अच्छी तरह से अपनाए हो उसके बाद मैं मेबिली न्यूट्स पैलेट से ट्रांजिशन शेड यूज करूँगी अपनी आई लेट पे और यहां मैं कलर बार का फ्लफी ब्रश यूज कर रहे हूं उसके बाद मैं लैकमे 925 आई शेडो पैलेट से ये ब्राउन सिमरी शेड अपनी आई क्रीज पे अपलाई करूँगी फ्लफी ब्रश की मदद से आई लाइक दीश शेड ये बहुत ही ब्यूटिफुल और पिग्मेंटेट ब्राउन शेड है अब मैं यूज करूँगी सीम पैलेट से लाइट ग्रीन शेमरी शेड ब्राउन शेमरी शेड मैं अपने लोवर लेश लाइन पे अपलाई करूँगी येल्लो शेमरी शेड मैं अपने आई कॉर्नर पे अपलाई करूँगी अब मैं यूज करूँगी लेक में एपसुलूट ब्लोस आर्टिस्ट आई लाइनर सारे प्रोड़क्स की डीटेल मैंने डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में मेंशन की है ते नेक्स में यूज करूँगी कजल नेक्स में यूज करूँगी कजल from brand called sugar and then मैं अपनी आइलेश कर्ल करके मस्करा यूज करूगी मेबिली न्यूज पैलेट सो ये डार्क ब्राउन कलर अप्लाई करूगी अपनी आइब्रोज को शेप देने के लिए अपनी ब्रोबोन को हाइलाइट करने के लिए मैं सीइंग पैलेट से हाइलेटर अप्लाई करूगी नेक्स्ट में यूज करूँगी मेक मेच मास्टर फाउन्डेशन और मेरा शेड नंबर है एनसी थर्टिफाइब कंसीलर के लिए मैं यूज करूँगी मेक प्रो लॉंग वेर कंसीलर और मेरा शेड नंबर है एनसी थर्टिफाइब और में यूज करूँगी रेवलो नेरली नेक्ट कंपक्ड पूडर वर अवर मेरा शेड नंबर है एनसी थर्टिफाइब कॉंटूरिंग के लिए मैं मेबिलीन वी फेस कॉंटूर पैलेट यूज करूँगी और इसे अपने वी फेस कॉंटूर पैलेट यूज करूँगी अब है तुम रेल टेक्प्नीक कंटूर ब्रॉष अप्लाइ करूँगी Do the same thing on my nose as well L'Oreal Paris Blush Palette चीद उप्रिंक शेड में अपने चीक पे एपलाई करोंगी यहां मैं M.U.A का हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ इसे मैं अपने चीक बोन्स, ब्रीज उफ माइ नोज, टीप उफ माइ नोज, मैं फोरहेड और मैं चीन पे एपलाई करोंगी और यह लिप्स्टिक रॉंग लाश्टिंग है यह रिंग्स और बिंदी और अपने हैर को प्रॉपर करके अपना लुक फिनिश करूंगी I hope के आपको मेरा यह वीडियो पसंदाया होगा अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंदाया हो तो प्लीज मेरी चनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना और मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करना Thank you guys, Love you, Take care, Bye झाल झाल झाल